हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. आज हम बात करेंगे कि constipation का क्या है सही इलाज। क्या constipation में दवाई लेना सही है? क्या constipation में जो लोग दूसरे आ, मतलब आ, एनिमा लगाते हैं या फिर सपोर्टरीज इस्तेमाल करते हैं, तो laxatives ठीक है, और constipation को हम कैसे डील करें, क्योंकि constipation के बारे में कोई क्लियर कट ओपिनियन नहीं है लोगों में और लोग बहुत कंफ्यूज हैं और लोग एक्स वाई जेड लेवल पे अपने लेवल पे बहुत सारी चीज़ों को करते हैं, लेकिन फिर भी देखा जाता है कि constipation से राहत नहीं मिलती है। और constipation और गैस की जो समस्या है, I think हर तीसरे इंसान को है दुनिया में, कम या ज़्यादा। लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि हम इसको समझें और इसको हम सही तरीके से जो नेचुरल आयुर्वेदिक जो प्रॉपर एक सही मेथड है उससे हम अपने constipation को डील करें। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि constipation बहुत सारे लोगों को होता नहीं है, लेकिन वो इधर उधर से इन्फॉर्मेशन लेके और ये एक थॉट है कि भाई पेट सुबह ज़रूर साफ़ होना चाहिए या पेट पेट अच्छे से साफ़ हो, ये सारी चीज़ें उनके दिमाग में चलती रहती हैं और वो कहीं ना कहीं बहुत सारी प्रॉब्लम्स के लिए अपने पेट को जिम्मेदार मानते हैं। तो वो कुछ ना कुछ laxative लेना स्टार्ट कर देते हैं और पता लगता है कि कुछ समय के बाद laxative के बिना उनको कोई भी राहत नहीं होती है और वो laxative का लगातार ओवर यूज़ करते रहते हैं, जिससे कि ना केवल डिपेंडेंस बनता है बल्कि उन्हें तकलीफ़ भी होती है। और कुछ समय बाद देखा जाता है कि laxative के बगैर उन्हें स्टूल पास नहीं होता और वो काफ़ी इरिटेटेड, काफ़ी एंजाइटी में, काफ़ी परेशान रहते हैं और कहीं ना कहीं एक साइकोसोमेटिक कंडीशन डेवलप करते हैं कि पेट साफ़ नहीं हुआ इसलिए गैस बन गई, इसलिए प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए और बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। तो constipation यदि आपको एक दिन में एक बार स्टूल पास होता है और नॉर्मली आप एम्प्टी फील करते हैं स्टूल पास करने के बाद तो ठीक है, लेकिन कई बार देखा जाता है कि दो दिन में भी एक बार स्टूल पास हो सकता है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि डेली आपको स्टूल एक टाइम पर ही पास हो और डेली पास हो या सुबह ही पास हो जाए। हमने I think stool के साथ अपने ब्रेन को काफ़ी फिक्स कर दिया है, तो थोड़ा सा उसको प्रैक्टिकल और नॉर्मलाइज करने की ज़रूरत है। कई बार ऐसा होगा कि अर्ली मॉर्निंग आपका पेट साफ़ नहीं होगा, वो दोपहर में हो सकता है, वो शाम को हो सकता है या अगले दिन हो सकता है। तो मेरा मानना ये है कि कभी भी 24 आवर्स में आपका स्टूल पास यदि नहीं होता है तो 48 आवर्स तक कोई स्टूली आप laxative ना लें, यानी दो दिन तक कोई कब्ज़ की दवाई लोगों को नहीं लेनी चाहिए। यदि तीन दिन हो गए हैं और फिर भी आपको स्टूल पास नहीं हुआ है तो कोई आप नेचुरल laxative आप ले सकते हैं, लाइक ईसबगोला या Triphala.
दूसरा है कि constipation होने के जो कारण हैं हमें उन पे फोकस करना होगा। आ, हमें कोई भी रिफाइंड फूड, जंक फूड, मैदा वाला खाना या बहुत ज़्यादा दालों का इस्तेमाल या अंडा या मांस मछली, इसके इस्तेमाल से हमें बचने की आवश्यकता है। दाल में उड़द की दाल, अरहर की दाल और चने की दाल हम अवॉइड करें। यदि हम दाल खाते भी हैं तो बारह घंटे पानी में डालें और आफ्टरनून में या मॉर्निंग में दाल खाएं, इवनिंग में दाल अवॉइड करें। अपने खाने में अच्छे प्रोबायोटिक, नेचुरल प्रोबायोटिक शामिल करें, आ, जैसे कि आपका अमरूद है, सेब है, दही है, आपका छाछ है, नारियल पानी है। प्लस आप बहुत ज़्यादा मसाला चिकनाई का इस्तेमाल या बहुत ज़्यादा चीनी या जंक प्रिजर्वेटिव फूड अवॉइड करें। अच्छे से पानी पिएं और यदि आपको laxative की कोई ज़रूरत पड़ती भी है, constipation आपको बना रहता है, तो दिन में आप इसबगोल खाएं एक से दो चम्मच गर्म पानी के साथ दोपहर में, और रात को Triphala टैबलेट या Triphala पाउडर खाना खाने के एक घंटे बाद गर्म पानी से आप ले सकते हैं। तो ये आपके लिए एक नेचुरल फाइबर और नेचुरल laxative का काम करेगा, जिससे आपका constipation काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। लेकिन यदि कोई एंजाइटी है, आपको स्लीपिंग डिस्टर्बेंस है, तो आप उसको ठीक करें। और यदि आप कोई दवाई लगातार खाते हैं लाइक स्टीरॉयड और पेन किलर, तो वो भी कई बार देखा जाता है कि आपको constipation पैदा करते हैं। तो दवाई को आइदर लिमिटेड करें या फिर अपनी दवाई के साथ एंटासिड या प्रोबायोटिक ऐड करें। अपने डॉक्टर से अपने constipation के बारे में बात करें। बट constipation की दवाइयाँ लेफ़्ट राइट लेना बंद करें। Constipation को आप डाइट से डील करें, एक्सरसाइज करें, अच्छा पानी पिएं। और constipation कोई बीमारी नहीं है, ये एक आपके बाउल का रेगुलेट होने का एक तरीका है। तो कुछ लोगों में ये डिफरेंट हो सकता है, कुछ लोगों को डेली स्टूल पास हो सकता है, कुछ लोगों को दो दिन में पास हो सकता है, इवन कुछ लोगों में तीन दिन में भी स्टूल पास करने की प्रक्रिया हो सकती है। तो इसको कोई बीमारी मानकर आप अननेसेसरी स्ट्रॉन्ग हार्ड laxative का इस्तेमाल ना करें, जिससे ना केवल आपको आदत पड़ेगी बल्कि लॉन्ग टर्म आपकी इंटेस्टाइन कमज़ोर होगी और इससे आपका digestive सिस्टम वीक हो जाएगा। बाद में कई बार देखा जाता है कि लोग बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और laxative की डोज लगातार बढ़ानी पड़ती है और कई बार laxative से भी उनको स्टूल पास नहीं होता। तो इस कंडीशंस को अवॉइड करें। आपको यदि फिर भी कोई सिम्टम्स है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप अपने फिजिशियन से अपने सिम्टम्स को के बारे में और आप जो भी laxative लेते हैं उसके बारे में बात करें, फिर सही laxative का चुनाव करें। Thank you very much and take care yourself.